हेलो दोस्तों, अभी जो आप पॉइंट देख रहे हैं, इस पॉइंट में फिटिंग करेंगे स्वान नेक वाला sink Cock. आप देख सकते हैं ये है किचन और ये है अपना वारमोरा कंपनी का sink Cock स्वान नेक वाला। तो इस बॉक्स से फटाफट इसे हम निकाल लेते हैं। आप देख सकते हैं ये इस तरह का sink Cock है और इसी के साथ एक सीपी कैप फलेंचा भी है और इसी में एक एलंकी भी है। तो इस sink Cock को हम इस तरह से फिटिंग करेंगे इस पॉइंट में। आप देख सकते हैं इस तरह से ये फिटिंग होगा। इस तरह से डायरेक्ट ही फिटिंग करेंगे तो क्या होता है कि साइड वाला नल से ये टकरा जाता है, जगह नहीं है बिल्कुल भी। तो इसके लिए हम क्या करेंगे, इसके रोटेशन नेक को, इसके गर्दन को हम खोल लेंगे इस एलंकी स्क्रू के ज़रिए से। ये है स्क्रू, तो इस स्क्रू को हम एलंकी के ज़रिए से, ये है एलंकी, तो इससे हम इसे ढीला करके उस गर्दन को, उस रोटेशन नेक को हम निकाल लेंगे। यहाँ पे बहुत सारा में नट आता है, तो नट को भी आप ढीला करके और इस तरह से आप खींच करके निकाल सकते हैं। आप देख सकते हैं ये दोनों अलग-अलग हो चुका है। अब हम इसे एक बार आपको दिखा देते हैं कि किस तरह से इसे हम फिट करेंगे। तो आप देख सकते हैं ये इस तरह से ये फिटिंग होगा। तो चलिए अब इसे हम फटाफट फिटिंग करना शुरू करते हैं। तो सबसे पहले हम इसमें सीपी कैप लगा लेंगे और उसके बाद इस पर टेपलन टेप लगा लेते हैं, जिससे कि लीकेज प्रूफ हो जाएगा। और इस टेपलन टेप को हम 15 से 20 राउंड ही लगाएंगे। ये टेपलन टेप बढ़िया वाला है। तो इस तरह से हम 15 से 20 राउंड टेपलन टेप लगा लिया है। आप देख सकते हैं ये इस तरह से लग चुका है। अब हम इस तरह से इसे हम फिटिंग करेंगे इस पॉइंट में, आप देख सकते हैं। और इसे फटाफट हम टाइट कर लेंगे, बिल्कुल सीधा करके हम इसमें फंसाएंगे और बिल्कुल ही आसानी से ये फंस जाएगा। और धीरे धीरे हम इसे फटाफट टाइट कर लेते हैं और पहले हम पूरा हाथ से टाइट कर लेंगे और उसके बाद हम इस कपड़ा और इस रिंच के ज़रिए से, यहाँ पर हम यूज़ कर रहे हैं पैरोट प्लेयर तोता प्लास। आप चाहें तो स्लाइड रिंच या फिर पाइप रिंच का भी यूज़ कर सकते हैं, लेकिन आप इस तरह से ये कपड़ा का यूज़ करें जिससे कि इस पर जो है सो दाग ना लगे, इसमें स्क्रैच ना आए। तो इस तरह से फटाफट हम इसे सीधा कर लेते हैं और आपको 6 से 7 राउंड ही इसे फुल टाइट करना, उससे ज़्यादा टाइट नहीं करना है, नहीं तो क्या होगा कि वो फट सकता है। तो इस तरह से आप देख सकते हैं ये टाइट हो चुका है। अब हम फिटिंग कर लेते हैं इसके रोटेशन नेक को, इसके गर्दन को sink Cock में। इस तरह से ये फिटिंग होगा, आप देख सकते हैं इस तरह से ये फिटिंग होगा। इसमें रबड़ होता है, आपको इसमें टेपलन टेप लगाने की कोई ज़रूरत नहीं है, ये रबड़ से ही लीकेज प्रूफ हो जाता है और ये टाइट टाइट उसमें घुसता है, तो आप आसानी से इसे दाब करके घुसा सकते हैं और ये घुस भी चुका है। अब हम इसमें क्या करेंगे, इसके स्क्रू को टाइट कर लेंगे जिसे हम एलंकी के ज़रिए से ढीला किया था। इस तरह से हम फिर से इसे टाइट कर लेते हैं जिससे कि ये इसका जो गर्दन है, इसका जो रोटेशन नेक है वो बाहर ना निकले। और इस तरह से आप देख सकते हैं ये टाइट हो चुका है।
ये मूविंग वाला आप देख सकते हैं, ये घूमता है, जिसका कि इसका नाम है रोटेशन नेक। तो आप देख सकते हैं ये sink Cock कंप्लीट फिटिंग हो चुका है। दाहिना साइड वाला मोटर का नल है और बाएं साइड वाला गीजर का नल है। और जिसमें हमने sink Cock Fitting किया है, ये टैंक वाला टैंक से कनेक्शन है, जिसमें कंटिन्यू पानी हमेशा चालू रहेगा। और इसमें हमने पानी का प्रेशर चेक कर भी लिया है। आपको भी हम इसमें पानी चालू करके चेक करा देते हैं कि इसका फ्लो कैसा है। तो आप देख सकते हैं ये इस तरह से ये पानी चालू हो चुका है और आप देख सकते हैं इसमें प्रेशर बहुत ही गजब का है, बहुत ही बढ़िया है। और ये आप देख सकते हैं किस तरह से ये मूव कर रहा है, रोटेशन हो रहा है, घूम रहा है। ये इसी तरह से घूमता भी है। तो आप देख सकते हैं ये कंप्लीट फिटिंग हो चुका है। अब हम इसे बंद कर लेते हैं। तो उम्मीद है कि आप समझ गए होंगे कि किस तरह से ये sink Cock Fitting होता है। इसी तरह प्लम्बिंग का वीडियो देखने के लिए हमारे यूट्यूब चैनल masterplumber को सब्सक्राइब कर लें और इस वीडियो को लाइक भी कर दें। वीडियो देखने के लिए धन्यवाद।